जैहें साथिको बेलकम टू सुमिजेन योटूब चैनल दोस्तो आज है 28 दिसंबर और 28 दिसंबर से समन्द जितने भी करेंट अफेर्स की महत्पूर्ण प्रस्न बन सकते हैं उन सभी प्रस्नों पर हम डिस्कस करेंगे और वीडियो आपको लास्ट तत देखना है वीडियो के अंतमे मैं आपको एक कॉस्चन देता हूं जिसका उतर आपको कमेंट में बताना होता है और उन सभी कमेंटों को जो भी उतर बताती हैं नेक्स्ट वीडियो में मैं साविल करता हूं तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है वीडियो को लाइक करना है और सेयर करना है और इस वीडियो की जो पीडियेप है उस पीडियेप को प्राप्त करने के लिए आपको हमारे टेलिग्राम ग्रूप से जोडना है टेलिग्राम ग्रूप से जोडने के लिए आपको सर कर सकते हैं और रोज रात त्री वारवजे आपको जो है ए करेंट अपेर्स का वीडियो मिलता है तो जरूर देखें और सेल्प स्टेडी किलासे समिजन यूटूब चनल में सामको साड़े छे बजे रोज लाइफ किलास होती है जिसमें करेंट अपेर्स जी के हिंदी से समंद सबी मिसरित प्रसने लिए जाते हैं तो वो जरूर देखें हाली में किस राज द्वारा जोती राओ फुले किसान रिण मापी योजना की गोशना की गई है तो आपको बताना है जोती राओ फुले किसान रिण मापी योजना की शुरूआत की गई है कहां पर तो इसका सही क्या हो जाएगा उत्तर होगा दोस्तों महराश्ट यानि कि जो बिकल्प नम्मर दो है वो इसका सई हो जाएगा जी हां दोस्तों महराष्ट के मुकमंत्री गुद्धव ठाकरी द्वारा किसानों के लिए जो तिराव फुले किसान रिन माप योजना की गोशना की गई है इसके तहत नियूनितम साजा कारिकरम के तहत किसानों की कर्जमापी की गोशना की गई है इसके तहत जिन किसानों ने दो लाक रोपे का रिन लिया है बे इस योजना का लाव उठा सकती है महराश्ट में एह योजना मार्च 2020 से लागू हो जाएगी अब दोस्तों बात आई है महराश्ट की तो महराश्ट से सबंदेत करेंट अपियर्स के कुछ कोस्चनों को हम जानेंगे नौसेना ने समुद्र के अंदर अपना पहला ड्राई डॉक कहा बनाया तो इसका सही उतर होगा मुंबई ठीक है आपको याद रखना है किस राज ने धुएं से रहत रसोई के लिए प्रोजेक्ट चूला लांज किया है तो इसका सही उतर भी आपका होगा महराश्ट ठीक है तो ये करेंट के कॉस्चन है जो आपको याद रखना है पिलहाल महराश्ट सरकाने जो तीराओ फुले किसान रिणमापी योजना की सुलुगात की है तो ये चीज़ आपको याद रखनी है अंगला हमारा प्रसन है हाली में किस राज में दक्षन भारत का सबसे पुराना सिलालेक पाया गया है जी हाँ दोस्तों तो किस राज में पाया गया है तो आपका उत्तर क्या होना चाहिए उत्तर होना चाहिए बिकल्प नमर दो अंद प्रदेश में पाया गया है ठीक है ये चीज़ आपको याद रखनी है अंद प्रदेश में भारतिय पुरातत सर्वेक्चन ASI दुआरा धक्षन भारत का अब तक का सबसे पुराना संस्क्रिट स्लालेक पाया गया है एस संस्क्रिट स्लालेक आंधर प्रदेस के गुन्टूर जिले के चैवरोडू गाउं में खोजा गया है सब्ध मात्रका हिंदू धर में साथ देवियों को कहा जाता है अब बात आई है अंदर प्रदेश की तो कुछ महत्पूर्ण प्रस्ण हैं बन जाते हैं यहां से करेंट अपेर्स के ICC ने किसे पहली महिला रेफरी बनाया है तो GS लक्षमी को बनाया है औरे कहां से सम्मान देते हैं आंद्र प्रदेश से सम्मान देते हैं ठीक है आंद्र प्रदेश उचने आलाई कि पहले मुक्ष नियादिस के रूप में किसे नियुक्त किया गया तो निया मूर्ती बिक्रम नात को ये चीज भी आपको याद रखनी है ठीक है अंत्रिक्ष में satellite मार गिराने की तागत हासिल करने बाला भारत कौन सा देश बन गया तो यह चौता देश बन गया ठीक है यहाँ पर अंत्रिक्ष की बात आई है तो हमारा अंत्रिक्ष इस्पेस जो सेंटर है जहां से जो है उपग्रह लांच किये जाते है स्री हरी कोटा जो है वो कहां पर है तो वो भी आंद प्रदेश में है याद रख लेना है सिकर धवन अंतरिक्ष केंदर जिसे की कहा जाता है तो वो भी आंद प्रदेश में है तो आंद प्रदेश के बारे में इतनी जानकारी याद रखनी है और फिलहाल सबसे पुराना दक्षन भारत का सबसे पुराना सिलाले खो जा गया है कहाँ पर आंदर प्रदेश में ये चीज़ आपको याद रखनी है सन्युक्त राष्ट में बताया गया है तो इसका सही उतर होगा मलाला यूसुप जाई को जो की पाकिस्तान की है सन्युक्त राष्ट द्वारा हाली में डिकेट इन रिव्यू रिपोर्ट में पाकिस्तानी सिक्षा कारे करता और नोबल पुरुसकार विजेता मलाला यूसुप जाई को मौझूदा दसक की विश्युकी सबसे पृसिद्ध के सोरी बताया गया है वारसु 2014 में मलाला को नोबल पुरुसकार सांती सांती का जो नोबल पुरुसकार है 2014 में मलाला यूसुप जाई को मिला था समानित किया गया था और वे सबसे कम उम्र में एउपलब्दी हासिल करने वाली सक्सियत बनी गोर तलब है कि मलाला की सिर में तालिवानी आतंकियों ने गोली भी मारी थी लेकिन उन्होंने फिर भी लड़कियों की सिक्षा के लिए काम किया तो आपको पता होनी चाहिए कि सन्युक्त राष्ट द्वारा हाली में इसे जो है इस दसक में विस्तुकी सबसे पिरसिद की सोरी बताया गया है तो याद रखना है मलाला यूसुप चैको नेक्ट दोस्तों हमारा जो प्रशने है हनुक्का फेस्टिवल किस देश में मनाया जाने वाला रोसनी का तेओहार है तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर होगा दोस्तों इसराइल एनि कि जो बिकलप नमर 4 है वो इसका सही हो जाएगा हनुक्का फेस्ट की हाली में शुरुआत हुई है यह तेवार बुराई पर अच्छाई की जीत और रोसनी के प्रतीक के तोर पर मनाये जाता है यह इस छेतर में रहने बाले हनुक का यहूदियों का एक बड़ा तेवार है और इसे फेस्टिवल आफ लाइट्स भी कहा जाता है तो आपको याद जो है यहां की जिरुसलम है याद रख लेना है और मुद्रा इजराली नई सेकल है राष्टपती रुबेन रिबनल है तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है कि हनुक का जो फेस्टिवल है यह रोसनी का तेवहार है कहां का इजराईल का है नेक्स्ट बात करेंगो दो भारत की पहली Transgender University बनी है तो यह चीज़ आपको याद रखनी है उत्तर प्रदेश इस्थरित कुशिनगर जिले में भारत की पहली Transgender University बनाई जा रही है ऐधेस में अपनी तरह की पहली University होगी जहां Third Gender के लोग सिक्षागरान कर सकेंगे इसका निर्मान अकिल भारती किनर स सिक्षा सेवा ट्रस्ट द्वारा किया जा रहा है इस विस्विध्याला में कक्षा एक से लेके इसनात को उत्तर तथा पीएजडी तक की उपाधी डिगरी हांसिल की जा सके की उत्तर प्रदेश में अंतराश्टी क्रिकेट इस्टेडियम कहां बनेगा तो गोरकपुर में बन जाता है जिसके करण असहियो गांदुलन इस्तिगित कर दिया गया था 1922 में हुआ था तो अगर आप से पूछा जाता है कि चोरा चोरी चोरा जो इस्थल है वो कहां है तो वो भी गोरकपुर में है और जहां पर अंतराश्टी क्रिकेट इस्टेडियम भी बनाय जा रहा है बेबी फीडिंग रूम बाला देश का पहला इसमारा कौन सा है तो वो है ताज महल और ताज महल उत्तर प्रदेश के आगरा में है तो यह चीज़ आपको याद रखनी है ठीक है इतनी चीज़े करेंट से भी आपकी बन सकती है हाली में किस मोबाइल सेवा प्रदाता ने भ प्रांतिकारी कदम माना जा रहा है इस सुबीदा का लाब उठानी के लिए किसी केरियर नेटबर की आवसकता नहीं होती अर्थात इसके लिए टॉक टाइम या बैलेंस की आवसकता भी नहीं होती इसके माध्यम से बिना इंटरनेट कनेक्शन के ही विक्ति काल प्राप्त क प्राप्त कर सकेगा तता उससे किसी अन्याप्त किया बसकता नहीं होगी तो यह चीज़ आपको याद रखनी है अंगला प्रस्ने निमले कितमे से कैसे सरकारी योजना के तहत सरकार द्वारा मार्च दो हजार बीस तक भारत के सभी गाओं को बाइफाई से जोड़ने का ल प्रसाद ने हाली में गोचना की कि मार्च दो हजार बीस तक सभी गाओं को मुप्त बाइफाई से जोड़ा जाएगा भारत नेट योजना के माद्यम से सरकार दो दिसमलाव पांच लाग ग्राम पंचयातियों को यह सुविदा देगी इसके तहत आफ्टिकल फाइवर के म तूर संचार और आईटी मंत्री रवी संकर प्रसाद ने जो गोचना की है कितने गाओं को ग्राम पंचयातों को वाइफाई से जोड़ा जाएगा तो आपका उत्तर क्या होना चाहिए दो दिसमलाव पांच लाग ग्राम पंचयातों को ठीक है तो यह चीज आपको याद र हो जागा कामा रेड़ी एनि कि जो बिकल्प नमर एक है वो सही हो जाएगा ठीक है जी हां दोस्तों कामा रेड़ी जिले ने यह पुरुसकार जीता है यूनिसेफ पुरुसकार और 2019 का यूनिसेफ पुरुसकार तैलंगाना के कामा रेड़ी जिले ने जो है यह पुरुसका जीता बरतमान में तैलंगाना की जो मुकमंत्री हैं वो चंदर सेकर राव वो राजपाल है तीमी लिसाई सुंदर राजन तो ये चीज़ आपको याद रखनी है और बात आई है यूनिसेप की तो यूनिसेप का जो मुख्याला है वो कहां पर है निवियार्क में है सन्योक्त है हिंदी के परशिद्य साहतकार गंगा परशाद बेमल हाली में खालिस्तान में निधन हो गया इनका जो गंगा परशाद बेमल है ये साहतकार है और इनका कहां पर निधन हुआ है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बंगलादेश यानि की जो बेकल्प नमर 3 है वो इसका सह हो जागा हिंदी के प्रशिद्य साहितकार गंगा प्रशाद बिमल हाली में स्री लंका में 80 वर्ष की आयू में एक सड़क दुरगट नाम उनका निदन हो गया बिलेखक के साथ अनुबादक और जवाहला नहरु बिस्विद्याले के पूर्व प्रोफेसर थे तो यह चीज आ प्रशाद बिमल जी है इनका निधन हुआ है स्री लंका में तो याद रख लेना बिकल्प नमर दो इसका सही हो जाएगा स्री लंका ठीक है याद रखो स्री लंका सही है नेक्ट बात करेंगे खादी ग्राम उद्योग आयोग के बी आईसी ने किस इस्थान पर सो किसानों क को एक हजार वीवाक्स बित्रित किये है तो इसका सही उतर होगा अगरतला यहनि कि जो बिकल्प नमर तीन है वो इसका सही हो जाएगा है ना तिरपुरा की राजधानी अगरतला में जो है खादी ग्राम उद्योग आयोग के बी आईसी ने किस इस्थान पर जो है तो अगर अगरतला में 100 किसानों को 1000 वीवाक्स बित्रित किये है महत्मा गांदी की एक सो पचास भी जैनती के आउसर पर खादी ग्राम उद्योग आयोग के बी आईसी ने अगरतला में गरीब तबकों को सहायता प्रदान करने के उद्दिश से 100 किसानों को 1000 वीवाक्स 100 बरतनवालो को एक सोपट पाटरी भील और सो चमडे के कारिज़ों को 100 रेधर किट प्रदान किए गए इसके तहरत हैं मिसंग के कारिज़ों की ससकती करण तथा कुम्हार ससकती करण मिसंग देसे कारिकरमों से लोगों में आथम्विस्वास बर میए हैं और समाज के गरीब तो कल्चलर हब बनाए जाएगा तिरपुरा में, ठीक है, इसका उत्तर भी आपका तिरपुरा होगा, और बात आती है तिरपुरा की राजधानी, अगर तला इस्तित एयरपोट का नाम अब बदल कर क्या कर दिया गया है, तो इसका सही उत्तर होगा, महराजा बीर बिक्रम मा के question होगे, और फिलहाल, अगर तला में क्या हुआ है, कि 100 किसानों को 1000 बी वाक्स बितरित किये गए है, यह चीज़ याद रखनी है, अंगला हमारा प्रस्ने भारतिये बायुसेना का कौन सा बिवान, 27 दिसमबर 2019 को सेवा निर्बित हो गया, तो इसका सही उत्तर हो जाएग को कारगल युद्ध के नायक के रूप में जाना जाता है, जिसने 27 दिसमबर को जोद्पुर से अंतिम उडान भरी, यह अपने सेवा काल में भारतिये बायुसेना का मुख लडाकु बिमान रहा है, जिसने 1999 के कारगल युद्ध के दौरान अपना पराकरम से दिखिया था, इसक्वाडरन को 31 मार्च 2020 को नंबर पिलेट किया जाएगा, जिसका अर्थ है कि अपनी सेवाओं से रेटायर हो जाएगा, तो मिग 27 जो है हाली में रेटायर किया गया है, तो यह चीज आपको याद रखनी है, जो कि एक फाइटर जेट बिमान है, नेक्ट बात करेंगे, 29 दिसमबर को जहार कंड के नएक मुखमंत्री के रूप में कौन सपत लेगा, तो आपका उत्तर होगा दूस्तो बिकल्प नमबर एक, हैमंत सोरेन, यानि कि जो बिकल्प नमबर एक है, वो सही हो जाएगा, हैमंत सोरेन जहार कंड के नए मुखमंत्री के रूप में सपत ले है और जारकंड से सम्मंदित कुछ क्वेस्टन आपको याद रखना है जल सकती अभियान में किस से किस जले ने देश बर में पहला इस्तान हासिल किया तो धनबाद ने किया है जल सकती अभियान में किस राजि के योवा कभी अनुज लुगून को योवा साहे तक अकाद्मी परश्कार देने की गोशना की गई है फारत के किस NGO को Sport for Good Award दिया गया है तो वो दिया गया है योवाई NGO जो की कहा से सम्मंद देते है जारकंड से सम्मंद देते है तो ये चीज आपको याद रखनी है तीक है अब आपको ये प्रशने का उत्तर रोज की तरह कमेंट में बत है ये तो रोज की तरह आपको कमेंट में लिखना है बिस्तरत रूप से आपको जानकारी है तो बहुत सारे लोग बिस्तरत रूप से भी लिखते हैं अच्छा लगता है अपने को जानकारी होती है दूसरे लोगों को भी जानकारी होती है और दोस्तों चैनल को करके बैल आइकन को जरूर दबाना है प्रशन पूछा गया था उसका उत्तर भी ओदाई टू योजना है तो इन्होंने लिखा है आज तो आपके वीडियो की टिपडी में मेरा ही नाम है वेरी गोट उदाई जी बिल्कुल चा रहे हैं आप तो तो कुलदीब जी MP पुलिस में क्या पूचा जाता है जी के बताएं बिल्कुल बताएंगे MP पुलिस आने तो तो रभी कांत जी उदाई टू योजना इन्होंने सही बताएं खुल दीब जी बिल्कुल पूरी तयारी करवाएंगे आप बिल्कुल चितानी करें रईस भाई जी ने इन्होंने भी सही लिखा है दीपा सिंग जी ने भी लिखा है बहुत बड़िया राज जी हमेशा कमेंट करते हैं धनवाद Raja जी ने भी सही उतर बताया है जैसिंग एक्जाम जी वरी गोड केला सर्मा जी आपको भी धनवाद प्रैम कुमार जी धन्वाद मुहम्मद सलीम खान जी तो बहुत सारे लोग हैं जो बिलकुल मुहम्मद सलीम जी हैं जैसिंग जी हैं राज जी हैं बहुत सारे लोग हैं जो हमेशा कमेंट करते हैं बिस्तित रूप से बताते हैं तो आप सभी के लिए बहुत बहुत पुछ बीडियो मिल जाता है शाथी पीडियाप भी आपको मिलती है और टेलिगराम में भी आपको पीडियाप से इंडर करता हूँ तो टेलिगराम ग्रुप से जरूर जुड़ें और दोस्तों बीडियो को like और सिहर अबस्त करना है और सामको साड़े चह बजे आपको live class मिल मिलती है Self Study Classes YouTube चैनल में तो वो जरूर देखें और एक तारीक से 9 वजे आपको हिंदी साहित की Live Class मिलेगी Self Study Classes में तो वो भी आपको देखनी है ठीक है एक तारीक से रात 3 9 वजे तो वो भी उस किलास से भी आपको जुड़ें तो आज के लिए वस इतना ही जैहें